Hello friends, welcome to my TET classes. Friends, आज हम पढ़ेंगे सामाजिक विषय पेडागोजी और सामाजिक विषय पेडागोजी की ये जो हमारी अभ्यास होगा, ये हमारा आज दूसरा अभ्यास होगा। तो आइए देखते हैं पहला प्रश्न। यहाँ पे जो हमने पहला प्रश्न लिया है वो है कि सामाजिक अध्ययन पाठ्य पुस्तक की आवश्यकता क्यों है, यानी कि सामाजिक विषय का आप अध्ययन करते हैं तो वहाँ पे पाठ्य पुस्तक क्यों आवश्यक है। ये देखिए आपकी पुनरावृत्ति के लिए, कक्षा कार्य के हेतु, गृह कार्य हेतु, उपरोक्त सभी। तो आप ध्यान दीजिए कि हर एक पॉइंट अपने आप पे इंपॉर्टेंट, यानी कि बुक आपके लिए कहाँ तक है, बुक आपके पास रहेगी तो आप पुनरावृत्ति का कार्य कर लेंगे, इसलिए ये पॉइंट सही है। कक्षा कार्य तो कक्षा कार्य के लिए अभी के लिए भी आपको हमेशा बुक की हेल्प लेनी होगी, तो ऐसे कंडीशन में यहाँ पे भी बुक ज़रूरी है। फिर गृह कार्य के लिए बहुत से पॉइंट ऐसे होते हैं जिनके लिए आपको गृह कार्य जैसे प्रश्न आंसर है सही गलत, तो आप बिना बुक्स को पढ़े फिर उस पॉइंट्स को ढूंढ पाना आपके लिए मुश्किल होगा। तो ऐसी कंडीशन में ये पॉइंट भी अपने आप में सही है। तो तीनों पॉइंट सही होने की वजह से आपका ऑप्शन डी सही होगा कि उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न यहाँ पर है कि भारत जैसे प्रजातांत्रिक राष्ट्र में शिक्षा को राष्ट्रीय स्वरूप प्रदान करने के मार्ग में सबसे बड़ा अवरोध क्या है। यहाँ पे सबसे बड़ा अवरोध पूछा है। अगर हम शिक्षा को राष्ट्रीय स्वरूप प्रदान करने के मार्ग में अग्रसर होना चाहें तो क्या हमारे लिए अवरोध होगा भारत जैसे प्रजातांत्रिक राष्ट्र में। आपके ऑप्शन है क्षेत्रीयता, राजनीति, विभिन्नताएं या उपयुक्त सभी। तो आपको पता है कि हर एक क्षेत्र में अगर हम विकास करना चाहते हैं तो वहाँ क्षेत्रीयता भी बाधक बनकर आती है, राजनीति भी कहीं ना कहीं ना बाधक बनकर आती है और विभिन्नताएं भी बाधक के रूप में सामने आती है। तो यहाँ पे तीनों पॉइंट सही लग रहे हैं, इसलिए आपका ऑप्शन चार यानी कि उपयुक्त सभी, ये पॉइंट आपका सही होगा यहाँ से। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न यहाँ पर है कि यदि आप कक्षा में विभिन्न महाद्वीपों की स्थिति दर्शाने के लिए ग्लोब का प्रयोग करते हैं तो यह शिक्षण सामग्री कहलाएगी। कहा जा रहा है कि महा जो विभिन्न हमारे महाद्वीप हैं इनकी आज जानकारी देना चाहते हैं बच्चों को, और इस जानकारी के लिए आप ग्लोब का प्रयोग करते हैं, तो ग्लोब आपका किस प्रकार का शिक्षण सामग्री के अंतर्गत है, ये चीज़ बताना है आपको। आपके ऑप्शन है श्रव्य सामग्री, दृश्य सामग्री, दृश्य श्रव्य सामग्री या उपरोक्त सभी। तो ये देखिए आपका ग्लोब है, ग्लोब से आवाज़ नहीं आती, सिर्फ आप देख सकते हैं। तो ग्लोब क्या है आपका, दृश्य सामग्री के अंतर्गत आता है। तो यहाँ से आपका ऑप्शन दो यानी कि दृश्य सामग्री सही ऑप्शन होगा। ग्लोब किस तरह का आपका शिक्षण सामग्री है, आपका दृश्य सामग्री है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है यहाँ पे कि उच्च प्राथमिक स्तर पर सामाजिक अध्ययन शिक्षण मातृभाषा में होना चाहिए, क्यों होना चाहिए? पॉइंट्स देखिए, क्योंकि क्योंकि वर्ड के बाद जब इस तरह से डैश दे दिया गया तो इसका मतलब होता है क्यों होना चाहिए, उसी पॉइंट को आपको ढूंढना है। ऑप्शंस देखिए, छात्र प्राकृतिक वातावरण में सीखते हैं। अगला है, छात्रों में मानसिक विकास के लिए अच्छा होता है, नौकरी मिलने के अवसर में वृद्धि होती है, इनमें से कोई नहीं। तो देखिए, जो प्राथमिक स्तर पर आप सामाजिक अध्ययन पढ़ाते हैं और किस भाषा में, मातृभाषा में, यानी कि जो वर्तमान लैंग्वेज वो बच्चा प्रारंभ में स्टार्ट करता है बोलना, उसके लिए पूछा जा रहा है। तो देखिए, नौकरी के लिए तो ये पॉइंट एकदम गलत है, यहाँ से इस पॉइंट को पहले काट दीजिए, इनमें से कोई नहीं, ये पॉइंट भी नहीं होगा, क्योंकि आपके एग्जाम में ऑप्शन चार में एक ऐसा पॉइंट होता है कि उपयुक्त सभी, ये वाला तो आ सकता है, लेकिन ये वाला कभी नहीं आएगा कि इनमें से कोई नहीं, ये वाला ऑप्शन होगा ही नहीं, ये ध्यान दीजिएगा। बचे आपके दो ऑप्शन। देखिए क्या, छात्र प्राकृतिक वातावरण में सीखे, मातृभाषा और दिया है प्राकृतिक वातावरण। दूसरा पॉइंट है कि छात्रों के मानसिक विकास के लिए अच्छा होता है। विकास बच्चा कब करेगा? जब वो मूल लैंग्वेज से जुड़ा रहेगा, यानी कि मातृभाषा से अगर बच्चा जुड़ा है तो उसका मानसिक विकास अच्छे से होगा। यहाँ से ऑप्शन दो आपका सही हुआ। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है यहाँ पर कि सामाजिक विज्ञान के बच्चों को फिर खाली स्थान दिया है कि साथ लैस होना चाहिए, यानी कि सामाजिक विज्ञान के जो बच्चे हैं उनमें कौन सी गुण के बारे में यहाँ पे कुछ पूछा गया है कि वो कौन सा है जिसके साथ उन्हें लैस यानी कि युक्त होना चाहिए। लैस शब्द का अर्थ यहाँ पे युक्त से है, युक्त यानी कि उनके साथ ये पॉइंट होने चाहिए। कौन सा है ऑप्शन देखिए, स्वतंत्रता, स्वतंत्र रूप से चिंतन करने की योग्यता होनी चाहिए, ये होना चाहिए यहाँ पर, या फिर सामाजिक व्यवहारों का बचाव करने की योग्यता होनी चाहिए, या फिर जेंडर के बारे में सामाजिक नियमों का पालन करने की योग्यता होनी चाहिए, या फिर दिया है सामाजिक दबाव को झेलने की योग्यता हो जाइए। सामाजिक दबाव को आप पहले कर दीजिए, ये तो क्लियर। और जेंडर के अकॉर्डिंग सामाजिक नियम का पालन करना, ये भी सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत नहीं आता, इसलिए ये भी पॉइंट हम गलत कर देते हैं। देखिए आपका क्या है, दो है सामाजिक व्यवहारों का बचाव करने की योग्यता, किस तरह के सामाजिक व्यवहार का आप बचाव करेंगे, इसलिए ये पॉइंट कहीं ना कहीं से कंफ्यूज कर रहा है, छोड़ दीजिए। आगे आइए, पहला ऑप्शन देखिए दिया स्वतंत्र रूप से चिंतन करने की योग्यता। सामाजिक विज्ञान बच्चों में स्वतंत्र रूप से चिंतन करने की योग्यता से आप बच्चों को लैस करेंगे तभी वह किसी पॉइंट पर एक समस्या का समाधान ढूंढ सकेगा। तो इसलिए यहाँ पे आपका ऑप्शन एक सही हुआ कि स्वतंत्र रूप से चिंतन करने की योग्यता से बच्चों को लैस करना चाहिए। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है यहाँ पर सामाजिक विज्ञान में निदानात्मक परीक्षण शिक्षण को क्या समझने में सहायक करता है? यानी कि अगर सामाजिक विज्ञान में आप निदानात्मक परीक्षण करते हैं तो इससे शिक्षक को क्या समझने में सहायता मिलेगी? ऑप्शंस देखिए, पहले तो आप, मैं बता चुकी हूँ आपको कि जब मैंने आपको पेडागोजी पढ़ाया था कि निदान हमेशा किसके लिए होता है, वो किस समस्या से ग्रसित है, उस समस्या को खोजने के लिए हम निदानात्मक परीक्षण करते हैं। ऑप्शंस देखिए, सामाजिक विज्ञान में विद्यार्थी सीखने संबंधी किन कठिनाइयों का सामना करता है, निदानात्मक परीक्षण के अकॉर्डिंग यही हुआ कि हम उनकी समस्याओं को ढूंढें, ये हो गया। पहले और ऑप्शंस देख लीजिए, लेकिन पुनरावृत्ति किस प्रकार विद्यार्थियों की सहायता करती है, निदान के लिए है, इसलिए ये पॉइंट गलत हो गया। उनके विद्यार्थी कितने बुद्धिमान हैं, कहीं ना कहीं से आप समस्या को ढूंढते हैं तो ये भी कहीं ना कहीं क्लियर होता है कि आपके बच्चे किस हद तक कितनी बुद्धिमान हैं, लेकिन जो निदानात्मक परीक्षण है वो क्लियरली उन बच्चों के समस्याओं को ढूंढने के लिए किया जाता है, इसलिए ये पॉइंट गलत है। चौथा है प्रकरण का वह हिस्सा जिसे विद्यार्थी को कंठस्थ नहीं किया, ये तो टोटली गलत हो जाता है। आपका ऑप्शन एक सही होता है कि अगर बच्चे में समाज जो सामाजिक विज्ञान में निदानात्मक परीक्षण करेंगे तो इससे शिक्षक को क्या ज्ञान मिलेगा, क्या समझने में सहायता मिलेगी। तो आपका ऑप्शन है कि सामाजिक विज्ञान में विद्यार्थी सीखने संबंधित किन कठिनाइयों का सामना कर रहा है, यानी कि पहला पॉइंट आपका सही है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न यहाँ पर है करके सीखने का सिद्धांत, करके सीखने का सिद्धांत किस कार्य पर आधारित सिद्धांत, यहाँ पे जो आपके कार्य दिए गए हैं उसके बेस पर आपको बताना है। खोज कार्य, प्रयोगात्मक कार्य, परियोजना कार्य या फिर ये सभी। देखिए खोज कार्य में भी बच्चा एक्टिव होता है, कुछ ना कुछ करता है, तो करके करने का सिद्धांत वहां भी लागू हुआ। दूसरा है प्रयोगशाला कार्य, प्रयोगशाला में बच्चा बैठता नहीं है, वहां भी कुछ ना कुछ करता है, तो करने का सिद्धांत यहाँ भी आ गया और पहले पर भी। तीसरा देखिए परियोजना कार्य, परियोजना कार्य में भी बच्चा कोई योजना बनाता है और उसमें भी वो हाथ पैर चलाता है, एक्टिव होता है, तो ऐसी कंडीशन में वहाँ पे भी वो कुछ ना कुछ करता है। तो देख रहे हैं जो करके सीखने का सिद्धांत है वो तीनों पॉइंट पर लागू होता है। बचा आपका चौथा कि यह सभी, तो यहाँ से क्लियर ही हो रहा है कि तीनों ऑप्शन सही हैं, इसलिए आपका ऑप्शन चार यहाँ पर सही होगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न यहाँ पर है इतिहास शिक्षण में एक महत्वपूर्ण विधि है। इतिहास अगर आप पढ़ाते हैं तो उसमें कौन सी महत्वपूर्ण विधि है वो देखिए, योजना विधि, प्रयोगशाला विधि, स्रोत विधि या इनमें से कोई नहीं। देखिए आपने इतिहास जब पढ़ा है तो ये हमेशा देखा होगा कि वहाँ पे जो हमारे स्रोत हैं इतिहास को जानने के लिए उनको ज़्यादा महत्व दिया जाता है और स्रोतों के माध्यम से ही इतिहास की जानकारी आपको दी जाती है। तो यहाँ पे दिया है योजना विधि, तो ये नहीं होगा, प्रयोगशाला विधि ये भी नहीं होगा, फिर दिया स्रोत विधि, इतिहास शिक्षण आपका स्रोत विधि पर ही आधारित है, तो ऑप्शन तीन आपका यहाँ पर सही है, स्रोत विधि, और ऑप्शन चार तो आपका ऑलरेडी गलत है। अगला प्रश्न देखिए, दिया है सामाजिक अध्ययन शिक्षण में निम्न में से क्या लिखित नहीं है वो स्रोत आपको बताना है। प्रश्न देखिए क्या है, नहीं को तो पहले काट दीजिए क्योंकि यहाँ पे आपका नहीं दिया, इसको काट दीजिए, एक पल के लिए भूल जाइए। और पूछा है कि सामाजिक अध्ययन शिक्षण में क्या लिखित स्रोत है। देखिए प्राचीन ग्रंथ आपके लिखित स्रोत हैं, ये आप बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं। हस्तलिपियां ये ऑलरेडी हाथ से लिखी गई हैं, इसलिए ये भी आपके लिखित स्रोत है। लोकगीत में कंफ्यूजन है, छोड़ दीजिए, आगे चलिए। मनुस्मृति ये भी आपके लिखित है कि क्योंकि इतिहास की जानकारी आपको इन्हीं सब तथ्यों के आधार पर प्राप्त होती है, तो ये भी आपकी लिखित है।
लोकगीत, आप समझ सकते हैं कि लोकगीत लिखित नहीं होता, ये क्या है, सिर्फ गायन के रूप में इस्तेमाल होता है और ज्ञान के थ्रू ये एक दूसरे ट्रांसफर होते हैं और लोग इन्हें याद करते हैं। तो लोकगीत आपका लिखित स्रोत नहीं है, तो ये नहीं किस ओर इंगित कर रहा है, ये नहीं आपका लोकगीत की तरफ इंगित कर रहा है कि ऑप्शन तीन आपका यहाँ पे सही है। आज के आखिरी प्रश्न है, ये देखिए यहाँ पे लिया गया है कि वे स्रोत जो प्राथमिक स्रोतों का विश्लेषण करते हैं कहलाते हैं। सी टेट में अभी पीछे ये प्रश्न पूछा गया था, हालांकि पूछने का तरीका कुछ और था। यहाँ देखिएगा वे स्रोत जो प्राथमिक स्रोत, पहले होता है हमारा प्राथमिक, फिर होता है द्वितीयक, फिर होता है तृतीयक। प्राथमिक स्रोत वो होते हैं जो डायरेक्टली सर्च करके निकाले जाते हैं, वो प्राथमिक स्रोत होते हैं। लेकिन इस सर्च यानी कि प्राथमिक स्रोतों पर फिर जब कोई स्रोत होता है तो वो आपका द्वितीयक होता है। तो यहाँ कह रहा है कि वे स्रोत जो प्राथमिक स्रोतों का विश्लेषण करता है। अब प्राथमिक स्रोत हमें मिल चुके हैं और इसी का इसी पर हम विश्लेषण करेंगे, तो जो विश्लेषण के रूप में हमारा परिणाम निकल कर आएगा वो हमारा द्वितीयक स्रोत के अंतर्गत आएगा। तो स्रोतों का विश्लेषण करते हैं वो क्या कहलाते हैं, आपके द्वितीयक स्रोत, यानी कि ऑप्शन दो आपका यहाँ पे सही है, द्वितीयक स्रोत वो कहलाते हैं। तो फ्रेंड्स आज के लिए केवल इतना ही, अगली वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।